हेलो एव्रिवन वेल्कम अगें टू लंव्रे दिमन आजम करने वाले हैं क्लास 7 का चेप्टर नंबर 4 और चेप्टर नंबर 5 दोनों एक साथ ही करेंगे चेप्टर 4 क्रसी से समभंदित है और चेप्टर 5 जो है वो ब्यापार से समभंदित है तो राजिस्थान के संदर्व में ही ये चेप्टर हम लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से रीट कर लिया था यदि आपने नहीं किया है तो आप लोग करिएगा और फिर उसमें से निकलकर आये हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर 4 राज्यस्थान में क्रशी विपढ़न राज्यस्थान राज्यक्रशी विपढ़न बोर्ड की स्थापना कब की गई थी आपके एक्जाम में आ सकता है कुश्चन 1974 इस्वी में की गई थी राज्यस्थान में जीरे की सरवादिक प्रसिद मंडी कौन सी है तो जोदपूर मंडी जो है वह सरवादिक प्रसिद मंडी है जीरे के लिए नेक्स्ट देखिए राज्यस्थान में धनिया तथा मैथी के लिए प्रसिद मंडी कौन सी है तो वह है कोटा की रामगंज मंडी याद रखिएगा कोटा की रामगंज मंडी धनिया और मैथी के लिए प्रसिद है और वहीं हमने देखा कि राज्य की जोदपूर मंडी है व अनाज किस मूल्य पर खरीदती है, तो वह नियूंतम समर्थन मूल्य पर खरीदती है, ठीक है, जिससे की सरकार किसान को उसकी उपज का सही मूल्य दिला सके, इसलिए वो एक ऐसा मूल्य डिसाइड कर देती है, जिससे की किसानों को टैंचन ना हो, उनको टैंचन ना हो कि उन जिसमें आम उभोकताओं तक ये उपज एवं अन्य खाद्य वस्तुएं सही दामों में पहुचे। इसके लिए सरकार ने सार्जनिक वित्रन प्रणाली की विवस्ता की है। इसका अर्थ ये है कि देश में खाद्यान की आपूर्ती और बड़ी संख्या में गरीब लोगों को उचित मूले की दुकानों के माध्यम से जो भी खाद्यम अधार्थ जो है मिलते हैं तो वह सार्जनिक वित्रन प्रणाली की अंतरगत आता है। नियून्तम समर्थन मूले से क्या विप्राय है। तो अभी हमने इसकी बात की थी कोश्यन जो है वो घुमा कर पूछ लिया गया है। तो यहां अर्थ होता है सरकार द्वारा निर्धारित मूले जिस पर किसानों द्वारा बेचे जाने वाले माल को खरीदने हे तु सरकार तयार रहती है ऐसा मूले। तो यहां पर यह चैप्टर कम्प्लीट होता है चैप्टर नंबर 4 क्रसी से संबंदित था तो चलिए अब हम करेंगे चैप्टर नंबर 5 तो चैप्टर 5 जो है राजिस्थान में व्यापार इस चैप्टर का नाम है तो यहां पर जो important question है वो हम करेंगे राजिस्थान में प्रथम सूती वस्त्र मील कौन सी है तो वे है दक्रिष्णा मिल्स लिमिटेड तो यह question मैंने आप लोगों से पहले पूछा भी था जब चैप्टर पढ़ाया था तो सभी बच्चों ने आंसर सही दिया था तो यह है व्यावर में है 1889 में इसकी इस्था आपना की गई थी ठीक है दक्रिष्णा मिल्स लिमिटेड राजिस्थान की पहली सूती वस्त्र मील तो यहां पर देखिए क्रशी आधारित जो उध्योग होते हैं जिनको हम दो भागों में बाड़ते हैं एक बड़े होते हैं उध्योग और दूसरे चोटे उध्योग होत वस्त्र नगरी के नाम से किसको जाना जाता है तो भील वाड़ा जिले को जाना जाता है वर्तमान में भील वाड़ा को वस्त्र नगरी के नाम से जानते हैं नेक्स्ट देखिए, राजस्थान को सूती वस्तर के बाद दूसरा कृषी आधारित सबसे बड़ा उध्योग कौन सा है तो सबसे नमबर वन पर सूती वस्त्र आता है राजिस्थान में जो की व्रहद उध्योगों की अंतरगत आता है और वहीं पर दूसरा जो उध्योग है वह चीनी उध्योग है नमबर वन पर है सूती वस्त्र उध्योग और सेकिन नमबर पर है चीनी उध्योग नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट वीडियो के साथ जिसमें हम चप्टर सिक्स के कुश्यन अंसर करेंगे थैंक यू